हालो और गुड मॉर्णिंग एवरिवन माईसेल्फ आकिप सिद्धी की और आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 12 के फिजिक्स के मैगनेटिजम का लेक्टर नमबर 4 मतलब मैगनेटिक एफेक्ट आफ करेंट पढ़ने जा रहे हम लोग तो स्टूडेंट्स पिछले लेक्चर में इसके लेक्चर 1, 2 और 3 में हम लोगों ने दो में चीज़ें पढ़ रखी हैं पहली तो यह कि एक स्ट्रेट वायर की वजह से फ्लो होने वाला करेंट अपने आसपास मैगनेटिक फिल्ड को क्रियेट करता है और जो कि जैसे माल में यह कंड़क्टर है कंड़क्टर से जालते हैं तरीका क्या है लोवर एंट से मिलाया उसको 51 बोल दिया और अपर एंड से मिलाया उसको फाइटू बोल दिया ठीक और मैगनेटिक फील का फार्मुला क्या बनता है यहां पर म्यू नॉट अपॉन फॉर पाई आई अपॉन आर और साइन फाइवन प्लस साइन फाइटू फॉर इन्फाइनाइट कंड़क्टर यह फॉर इन्फाय नाइट कंड़क्टर आपका फाइवन बराबर फाइटू बराबर नाइंटी डिगरी हो जाता है तो साइन 90 प्लस साइन यहां प्लस वन टू और यह टू कर जाता है तो बी कितना आता है बी इंफिनिटी अगर देखो इंफानाइट कंड़क्टर की वैसे तो मियो नौट आई अपॉन कितना आएगा टू पाई आर आ जाएगा है ना अच्छा एक चीज समझने वाली यह है कि अगर मान लो कि वह प पॉइंटठ लाइज ओन दा एकसिस ऑफ दी कंड्डेक्टर इस पॉइंट के पॉइंटर आपका एंचे यह करेंट जा रहा है तो आइसे जा जागे हैं आप प्यूच रहा है कि मैंनेटिक फील क्या होगी कंड़क्टर की वाज़ेसे मान लो मुढ गया है तो इस अगर बिटा जीरो के बराबर होती क्यों होती है जैसे मालों यहां पर यहां यहां पर फाइवन हो जाएगा और फाइटू भी दोनों जीरो हो जाएंगे यहां पर कितना आएगा साइन प्लस साइन जीड ना हका जी्र प्लस जीरो जीरो कितना हाइगा ओन सphonरी जीरो प्लस-जीरो कितना हैगा जीरो एन्टो साम्छिंग जीरो तोμ चैनिक फ्लैभ दीए ऑक्सिष बाक र्टा स्ट यह इनी पाइंट सृ लाइंग अं पर लंद विल इसे मान लो कि आपका नेक्टर यह गया है ऐसे आई करन जा रहा है यहां पर पूछ रहा है मैंगनेटिक फील्ड क्या होगी जीरो होगी है बात नोट कर लेज़ें आप लोग ठीक है फिर हम लोग देखेंगे सर्कुलर रिंग की वजए से हम लोगों ने क्या पढ़ रखा है कि इसे आप लोग चाहें तो वीडियो पॉस्ट करके नोट कर सकते हैं जैसे माल लो अच्छा दूसरा पॉइंट हमारा क्या था हमने क्या पढ़ा हुआ दूसरे पॉइंट में सर्कुलर रिंग की वजए से मैगनेटिक फील्ड रखी है इसमें आई अमांट ओफ करेंट फ्लो हो रहा है और जिसका रेडियस क्या है सेंटर सी है रेडियस क्या है तो बी बराबर कितना पढ़ा रखा है आपने मियू नौट आई अपॉन ट्वाइस ओफ रेडियस है ना इसके कॉंपोरेंट्स ही पता हैं कि अगर किसी अलफा एं अलफा आपका 180 डिग्री हो जाएगा और क्वाटर सर्किल एलफा 90 हो जाएगा और एलफा एंगल के लिए अलफा यह थीटा कुछ भी हो सकता है ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे एक तो यह हो गया मैगनेटिक फिल्ट यह आपका हो गया सर्कुलर की वज़ेसे तो सर्कु पैसे क्या है इस ट्रेट के वज़े से मैगनेटिक फिल्ट आपकी है मिउन आट आई अपाउन टू पाई ए तो यहां पर भी मैगनेटिक फिल्ट इनवर्सली प्रपोस्टल टू यहां पर क्या है डिस्टेंस है इतना फिलाल आप लोग करें अब देखियो स्टूडेंट् कॉंसेप्ट पे बेस्ट क्वेस्टेंज करेंगे इन दोनों फॉर्मलों को हम साइड में लिख लेते हैं एक बीयल है लिख लेते हैं बीयल क्या होगा महीं लीनियर वाला मियो नौट आई अपॉन टू पाई ए होगा एक रो या आर कहलो चलो रेडिया आर मतलब डिस्टेंस और यहां पर क्या होगा भी सीबी सी मतलब सर्कुलर की वैसे मिव नौट आई अपॉन तू एक अपका रेडियस है आर यहां पर दिस्टेंस है अब देखिए जैसे मान लिजिए कि हमने पूछा गया है फॉइंड इसको हमने आप सी नाम दिया है यह से मान लो कि एक हमारी सेमी सर्कुलर रिंग है और यह करेंट जा रहा है ठीक आई अमांट ऑफ करेंट जा रहा है और यह यह इसका सेंटर इसी एक्सिस पर लाई कर रहा है यह है तो देखो भीटा सेंटर में दो तीन चीजों के वैज्जे से में अमागनेटिक फील बनेगी एक तो इसके वज़े हैं मतलब कि B1 बराबर B3 बराबर कितना हो जाएगा आपका जीरो क्यों मैंने बताया है अभी इसी चीज़ को इसी लिए ठीक है समझ रहे हो इसी एक्सिस पर पढ़ने वाले कोई भी पॉइंट पे इन दोनों कंडॉक्टर के वैसे मागनेटिक क्या हो जाएगी जीरो यही ब बता देगा तो यहां से परना चलेगा कि बीटू क्या आएगा आउट वर्ड होगी कितनी होगी वह देखके बताते हैं कितना है स cultural के वैशे Bowl सर्किन कि वैशे क्या है दून ताइंग सा करिंड अपन्स का ऑफ रेडियसं तो फॉल सर्क्ल के वैशे हो सप्रक्न हो जाएगा उप उपन्स डीकम सप्र दोह यहां प्र इनजरा बता ही है वह दोस फिर है लेकिन फिर भी एहतियात के तोर पर दिखा देते हैं ताकि आप लोग को समझ में आ जाए फर्स्ट के वैसे जीरो थर्ड के वैसे जिरो क्यावल इसके वैसे जो मैंग्नेटिक फिल्ड होगी आपकी क्या होगी मियो नौट आई अपॉन फोर आर इसे आप लोग नोट करें अब जैसे मान लो कि यह एक ऐसा कंड़क्टर है स्ट्रेट यह आई करेंट है तो यहां पर टच नहीं है ठीक है याद रखेगा यह गैप इतना नेगलिजिविल है कि इसको पुरा सरकेल ही मान लो तो करेंट यहां से आएगा ऐसे फ्लो के निकल जाएगा आई अमांट अफ करेंट फ्लो हो रहा है और यहां से मान लो यह सरकेल का रेडियस क्या है मान लो यह रेडियस भी इसका ए है यह पी पॉइंट पर तो मैगनेटिक फिल्ट पता करना है फाइंड बी आट पी अ मैं देखो पी पॉइंट पे दो चीजों की वजह से मागनेटिक फिल्ट मिलेगी यह किस इस ट्रेट कंडुक्तर की वजह से और यह स्ट्रेट कंडुक्तर की वजह से माण लेते हैं इस स्मेहर कांब्ट्तर के वैशे से मेसमाड़निक केंद हो गई द्यवन और इस कंदॉक्टर केreibt से हो गई आपकी बीजू तो से इस ऊफिर की वाइस कि आत क्टनुक्तर के स्सक्राइब काई ऑंदर तर दूरी स्थियों कितना मैंने सब्सक्राइब ...' यहाँ यहाँ लिधा और यह किधर होगा? इनवर्ड किया होगा? time in that is cross, और अगर b2 की बात करें circular ring की वहरे से तो मैंन डीक्षिक्ल क्या होगी? देखिए circular rInan के वहे से बाहर की तरफ होगी to b2 आपको केत्ता हो जाएगा, new 0 times i upon two radius क्या है यापिंस ए और यह कैसी होगी कि आउट वर्ड कि डाट लगा के सरकल अब यार नेट मैगनेटिक फिल्ट कितनी होगी भी नेट यह होगा बीवन डिफरेंस ऑफ बीटू डिफरेंस बताया दना कि जो भी बढ़ी मैगनेटिक फिल्ट होगी उसमें तो चोटी वाली हो क्या कर देंगा हम दोनों की यह स्टेट कंड़क्टर की दूरी और इस सर्कल का रेडियस दोनों सेम है फर्क क्या रहा बड़ा यह होगा क्यों क्योंकि यह पाई से डिवाइड हो रहा है तो यहां पर लिखेंगे बी नेट बराबर कितना आए गतरा बताईए बी टू माइनस बीवन बीटू एक कॉमन ले लिया यहां मिलेगा वन माइनस वन अपॉन पाई आप चाहो तो आंसर को यही पे छोड़ सकते हो जल्दी से नोट कर लो आप लोग वीडियो पॉस्ट करके भी नोट कर सकते हो अब देखें एक और वराइटी वर्शिन की कराते हैं कि कॉस्चन में बता दिये लाएगा कहां पर मैगनेटिक फिल्ड निकाल नहीं है इसे माल लो एक यह है और एक आपका यह है और माल लीजे कि यह आई करेंट ऐसे जा रहा है तो आप डिसाइड कर लोगे ऐसे जाएगा यही आई करेंट पूरे में सरकुलेट हो रहा है इस वाली रिंग का रेडियस है सेवी सरकल का आरवन अब बड़ी वाली क्या है और यह पॉइंट यह पॉइंट क्या है सेंटर है माल लो बी सेंटर निकालना है वह भी कितनी नेट देखो यहां पर बेसिकली पीटा चार माइकलेटिक फील्ड होगी एक इसके वाए से बी वन और इसके वाए से बीटू दो स्ट्रेट कंड़क्टर ने चुट चुटे और इसके वाए से माल लेते हैं बी थ्री इसके अगली बात तो आपका वी वन बराबर बी टू बराबर कितना हो जाएगा जीडो क्यूंकि जहां पर चाह रहा है वह उसी एक्सेस में पड़ रहा है अब अगर हम बात करें अच्छा यहां पर करन कैसे जाएगा देखिए ऐसे जाएगा यह चुप गया उसके वैसे करेंट कैसे तो थम्लो कोदिन कर कर करन कहली खाला थ। अर औरपका क्राइब कोल्याइक तरफ तो आपका वी फोर क्या है बी फोर कितना है सेमेसरकल कैसे पहली बत आधा कर लो अफुल सरकल की वैसे सीख चुके हम लोग ना में नौट टाइम्स आई करेंट तो सम्में सेमी फ्लो रहा है डिवाइट बाइट टू एक या है आपका रेडियस तो इस सेमी सर्क्ल कर रेडियस कितना है आरवन अब बीठी कितना आए ज़रा बताईए यह क्या होगी आपकी यह कैसे आई आउट वर आई है इसको क्या देंगे इस डॉट लगा देंगे उपर वाली की वैसे क्या होगी इनवर्ड लेके उपर वाले में जो कर रहा उसका ड्रेक्षिन क्या है खिर यहां बना लिए रोला चलीर हो जाएगा उंगलिया कर लका रहा है तो बढली वाली रिंग तो यह वन बाई टू है सेमी सर्क्ल कि इसलिए वन्यवाइटू लगा लिया मियू नौट टाइम्स आई करेंट वही है जो अपन ट्वाइस ओफ लेडियस कितना इसका आई टू आई यह किसमे आएगी कि देखे यह वाली अंदर के तरफ और यह वाली बाहर के तरफ यह क्या हो जाएगी कि उपर वाली अंदर के तरफ अब यह बताओ कि नेट मैगनेटिक फिल्ड क्या होगी यह जीरो चुकी है इन दोनों में नेट मैगनेटिक फिल्ड कितनी आए जिए बता यह बली कौन सी होगी ज्यादा बली मेगनेटिक फिल्ड को नहीं यह समझ लो कि भी फॉर और दिफरेंस ऑफफ डीजी हो गए यह बात याद रखेगा क्या होगा बीफ्र और बड़ा है कि भी थी बड़ा है यह बता हो जा लिए अपलिख लो बल्किपल कितनAH हैं तो मिनाथ आई jan XT पूर आरवन डिफरेंस ओफ मू नाट आई अपन फॉर आर्टू दोनों में से कौन सी फिल्ड बढ़ी होगी जिसका रेडियस कम होगा मैंने अल्रडी बता दिया दिया को फिल्ड किस से प्रोपोर्शनल है तो इन दोनों में क्या होगा मियूनाट आई अपन फॉर आर्वन माइनस मियू नॉट आई अपन ऐपन फॉर आई अपन फॉर आर्टू एक गाम कर लेत इसको अच्छे से लिख लेते हैं बी नेट कितनी आएगी मियो नाट आई अपॉन फॉर बाहर ले लो मियो नाट आई अपॉन फॉर ब्रैकेट में क्या होगा वन अपॉन आरवन माइनस वन अपॉन आई टॉर्ट डिरेक्शन किसका होगा जो बड़ी वाली फील्ड हो गया आउट वर्ड टीक है तो सुडेंट्स उम्मीद करते हैं कि ये तीन ये चार कोश्चन आप लोगों को समझ में आयो होंगे मिलते हैं नेक्स लेक्चर में थैंक्यों